Hey hello everyone, welcome back to my channel Reena Praphull Official. Hope so you all are doing great. So today is my Indian wedding guest makeup look. इस मेकअप को आप किसी फंक्शन में, किसी पार्टी वगैरह में भी कर सकते हैं। बहुत सिंपल मेकअप है। सो, ज़्यादा बातें नहीं करते और वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let get started. So so, कोई भी मेकअप स्टार्ट करने से पहले हमें अपने स्किन को क्लीन करना चाहिए, हमें अपने फेस को क्लीन करना चाहिए। और मैंने यहाँ पे किया है फेस वॉश। उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ टोनर, जो कि गुड वाइब्स का ग्रीन टी ग्लो टोनर है। और इसको पाँच मिनट के लिए अपनी स्किन पे छोड़ देना ताकि अच्छे से स्किन में एब्जॉर्ब हो जाए। Then उसके बाद हमें यहाँ पे यूज़ करें सीरम। अगेन ये गुड वाइब्स का है, ग्रीन टी का, और ये सीरम रियली बहुत अच्छा है और इसे भी अप्लाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है हमारी स्किन के लिए, because जो हमारे पोर्स ओपन वगैरह होता है वो मिनिमाइज़ करता है और स्किन ग्लोइंग रखता है। और पर्सनली मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। मॉर्निंग नाइट रूटीन में इसको ऐड करना चाहिए और फेस वॉश के बाद जब हम लोग टोनर यूज़ करते हैं उसके बाद सीरम भी यूज़ करना चाहिए। Then उसके बाद मैं यहाँ पे जॉनसन्स बेबी ले रही हूँ। मुझे ये क्रीम रियली बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और यहाँ इसके बाद मैं इसको लगा रही हूँ। Then उसके बाद मैं यहाँ पे फाउंडेशन ले रही हूँ, जो कि लोटस का ही मैंने नया लिया हुआ है। इसका कोई अभी मैंने रिव्यू नहीं दिया है, बट पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लगा। सो, अगर आप फाउंडेशन यूज़ करते हैं एक बार इसे ट्राई करें, बहुत ही ज़्यादा मस्त है। और मैं आप लोग के साथ एक बात शेयर करना चाहती हूँ। मुझसे किसी ने बोला कि दी मेरे पास इतने सारे प्रोडक्ट्स नहीं है, मुझे भी मेकअप करना है, मुझे मेकअप करना अच्छा लगता है और या मुझे सीखना है। तो मैं उन लोगों से कहना चाहती हूँ जो ऐसा सोचते हैं कि मेरे पास ये चीज़ नहीं, मेरे पास वो चीज़ नहीं है, तो ज़रूरी नहीं है कि फाउंडेशन होगा तो ही आप मेकअप करेंगे। जब मैंने स्टार्टिंग करे थे और अभी तक जितने भी मेकअप करती हूँ मैं बीबी प्लस से ही करती हूँ, बी बी सी सी से ही करती हूँ। तो आप एक बार इन बीबी प्लस से और लिपस्टिक वगैरह से भी मेकअप बहुत अच्छा क्रिएट कर सकते हैं।
सो, अगर आप मेरी तरह बिगनर हो तो स्टार्ट करो यार, जो है उनसे ही स्टार्ट करो।
Then मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ एन वाई बी का करेक्टर कंसीलर स्टिक, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे। This is amazing guys. अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं बाय कर सकते हैं। ये भी मैंने purple.com से लिया है। एंड देख रहे होंगे आइज़ के पास थोड़े से डार्क सर्कल्स आ गए हैं, तो यहाँ पे आइज़ के पास मैंने लिया। और यहाँ माउथ के पास किसी के देखे होंगे आपने कैसे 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 ब्लैक से हो रखे होते हैं। मेरे उतने नहीं है, मतलब है ही नहीं माउथ के पास तो, और आइज़ के पास है, बट मैंने माउथ के पास भी लगा लिया। मैं यहाँ ब्लेंडर से ब्लेंड कर रही हूँ, but very smoothly very easily आप इसको फिंगर टिप से भी ब्लेंड कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा क्रीमी सा है और आप लोग देख रहे होंगे। और उसके बाद यहाँ पे एन वाई बी का ही मैं कॉम्पैक्ट यूज़ कर रही हूँ आइज़ के ऊपर आई मेकअप के लिए। और आई मेकअप भी मैंने इस बार कुछ नया किया है, होप सो आप लोग को अच्छा लगे। यहाँ पे मैंने डार्क कलर लिया है सबसे पहले, और यहाँ पे थोड़ी बहुत गलतियाँ हो जाती है ना। यहाँ पे मुझे सबसे पहले कॉम्पैक्ट के बाद यहाँ पे आईब्रो फिल करना था, बट मेरे को ध्यान नहीं था। जब ध्यान आया तो फिर मैंने सोचा कि चलो कोई नहीं, बाद में कर लूँगी। यहाँ पे पहले मैं आई मेकअप ही करने लगी थी। सो, यहाँ पे मैं आई मेकअप जो यूज़ कर रही हूँ, जो कलर है डार्क कलर है, ये शायद डार्क ब्राउन कलर है या डार्क ब्राउन कलर है, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे। और मेरा ब्रश बहुत ज़्यादा छोटा है, इसकी वजह से ऐसे साइड में लग रहा था। मैं बाद में इसको क्लीन करूँगी। एक बार मैं थोड़ा सा आई मेकअप नया कुछ ट्राई कर रही थी तो मैं सोची थी एक बार अच्छे से कर लूँ, then उसके बाद जो साइड में होंगे वो सब क्लीन विलीन कर लूँगी।
तो यहाँ पे देख रहे होंगे मैंने दूसरा एक और आई पैलेट लिया है। इसमें मेरे पास ये दो कलर है, ये पर्पल कलर है, लाइट पिंक कलर है, then उसके बाद जो डार्क वाला था वो पर्पल कलर है। लाइट की वजह से उतना अच्छा से पता नहीं चल रहा है जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे। शायद अभी थोड़ा बहुत आप लोग को आइडिया लग रहा होगा, लाइट की वजह से वैसे नीचे देखने में पता नहीं चल पा रहा है अभी आप लोग। और इसको मैं ब्लेंड करूँगी, मेरे पास ब्रश छोटा है जिसकी वजह से उतना फ्रेश नहीं हो पा रहा है। मैंने ब्रश भी कुछ ऑर्डर किया है, देखते हैं कब तक आता है।
तो यहाँ पे सेम ब्रश से मैं सेकंड आई शेडो भी कंप्लीट करने वाली हूँ, जैसा कि आप लोग वीडियो में देख रहे होंगे। तो आई कॉर्नर के पास मैंने जो लिया है कलर वो है डार्क ब्राउन। Then मैंने पिंक कलर लिया था, लाइट पिंक कलर, उसके ऊपर से मैंने पर्पल कलर लिया है। और यहाँ पे मैं फिल कर रही हूँ आईब्रो फाइनली। और यहाँ पे जो मैंने पर्पल कलर इसलिए लिया है because मेरी साड़ी है पर्पल कलर की और पर्पल ब्लाउज़ है, जैसा कि आप लोग वीडियो में देख रहे होंगे। सो ये पर्पल मेकअप होने वाला है, purple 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 okay.
Then यहाँ पे मैं फाउंडेशन की हेल्प से जो आई शेडो है उसको थोड़ा सा फिनिशिंग दे रही हूँ, जैसा कि आप लोग वीडियो में देख रहे होंगे। छोटू सा एक ब्रश है मेरे पास, उसकी हेल्प से। और उसके बाद इसको मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी ताकि मिक्स हो जाए पूरा स्किन का जो टोन है। और उसके बाद यहाँ पे मैं आईलाइनर यूज़ करने वाली हूँ और आज आईलाइनर थोड़ा सा अलग है, विंग फर्स्ट टाइम मैं क्रिएट करूँगी। सो, देखते हैं कैसा होता है। और यहाँ पे मैं उसके बाद एक कॉम्पैक्ट यूज़ करूँगी जो कि एन वाई बे का है, एस पी एफ फोर्टी। और
उसके बाद यहाँ पे मैं आईलाइनर ले रही हूँ जो कि लोटस का है और विंग क्रिएट करना है। तो देख रहे होंगे इसका निब थोड़ा सा मोटा है। और उसके बाद यहाँ पे मैं विंग क्रिएट कर रही हूँ, फर्स्ट टाइम है ये। और कैमरा मैं सारा मेकअप फ़ोन के थ्रू ही कर रही थी, फ़ोन के मेकअप, फ़ोन के कैमरा से सॉरी। और यहाँ पे मैं कॉम्पैक्ट का जो मिरर है उसकी हेल्प से
आईलाइनर क्रिएट कर रही हूँ। बट मैं वापस आ गई अपने फ़ोन के स्क्रीन के पास, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे विदाउट एनी मिरर ये मेकअप है। और कोई सा मेरा मेकअप ऐसे ही होता है, मैं ओनली फॉर फ़ोन की स्क्रीन में देख के ही सारा मेकअप करती हूँ। तो आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना मैंने आईलाइनर कैसा क्रिएट किया। फर्स्ट टाइम है winged eyeliner जो है मैंने क्रिएट किया है, वैसे मैं विंग वगैरह निकालती नहीं हूँ। और then उसके बाद यहाँ पे मैं ब्लू हेवन का मस्कारा यूज़ कर रही हूँ, जैसा कि आप लोग वीडियो में देख रहे होंगे। ये नॉर्मल मैंने शॉप से ही लिया है, किसी ये मैंने ऑनलाइन नहीं लिया है, किसी भी शॉप में आपको जो कॉस्मेटिक का आइटम रखते हैं वहाँ पे मिल जाएगा। Then यहाँ पे मैं काजल के लिए यूज़ कर रही हूँ ए वाई ए का जेल आईलाइनर। इसका फुल रिव्यू मेरे चैनल पे अपलोड है, तो वहाँ पे आप जाके चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक जरूर शेयर करूँगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना बिल्कुल भी ना भूलें, because उसमें मैं सारे प्रोडक्ट्स के लिंक भी शेयर कर दूँगी।
सो आप
अगर आप लोग को पसंद आए आप वेरी इजीली वहाँ पर जाके और बाय कर सकते हैं। सो ए वाई ए का जो जेल आई आईलाइनर है, मैं आप लोग को बता दूँ, मेरे रिकमेंड पे बहुत सारे लोगों ने बाय किया और उसको यूज़ किया और पर्सनली मुझे मैसेज करके बताया कि दी आपने बहुत अच्छा रिव्यू दिया था और उन लोगों को पसंद आया। सो
इसी तरह मुझे अप्रिशिएट करिए। किसी कोई अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि आपकी ये वीडियो अच्छी है। अगर आपको मेरा ये लुक भी पसंद आ रहा होगा, ये मेकअप पसंद आ रहा होगा, तो वो भी आप मुझे कमेंट करके बताइए कि दी अच्छा है। अगर कहीं ख़राब है, कुछ गलत है, वो भी आप मुझे बताइए ताकि मैं उसको और भी अच्छे से इम्प्रूव कर सकूँ। यहाँ पर मैं हाईलाइटिंग करी हूँ ब्लशर के बाद, जैसे कि आप लोग वीडियो में देख रहे होंगे। तो आप लोग का जो कमेंट है मेरे लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है।
सो, आप लोग को वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। अच्छा लगा अच्छा बताएं, ख़राब लगा वो भी आप मुझे बताएं ताकि मैं इम्प्रूव करूँ और भी अच्छे अच्छे वीडियोस लेकर आऊँ। तो यहाँ पे मैं लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ। सो आप लोग कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए, मत सोचिए कि ख़राब लगेगा। जब ख़राब कोई चीज़ जगह पे है तो वो मुझे कमेंट करके पर्सनली बता सकते हैं, मुझे कुछ बुरा नहीं लगेगा, इम्प्रूव ही करूँगी। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेक श्योर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करेंगे। प्रेस ऑल्सो the bell icon, जिससे मैं इन फ्यूचर जो भी वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आप तक आए और आप लोग मेरे वीडियो देखें और बहुत सारा प्यार करें। यहाँ पे मुझे रेड कलर बहुत ज़्यादा पसंद है, जो कि मैंने रेड कलर की चूड़ी पहनी है और रेड कलर की मैंने प्यारी सी बिंदी लगाई है छोटी सी, और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने सिंदूर लगाया है। आप लोग को मेरा लुक कैसा लगा ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएं। जब तक के लिए बाय बाय।